दोस्तो छपाक फिल्म ने बहुती शांदार उपनिंग लेते हुए अब तक बहुती अच्छी कमाई की है और दोस्तो ये बहुत अच्छी कमाई करते हुए बहुती जल्द हिट होने वाली है जिया दोस्तो हिट क्योंकि दोस्तो इस फिल्म का बजट बहुत कम है इसलिए ये बहुत ही जल्द हीट हो जाएगी और दोस्तों आपको बता दे किसने अपने चोते दिन अच्छी कमाई की पाच्छी दिन बहुत अच्छी कमाई की और यह अपने छटे दिन याज भी अच्छी कमाई करने वाली है जिया दोस्तों आज हम आपको बताने वाला है छपात फिल् करें शेयर करना ना भूले और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए ताकि आपको फिल्म और इंट्रेइन्मेंट से जुड़ी सभी जानकरिया मिलती रहे तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं बात करते हैं छपाक फिल्म की द गोईन सिंग सद्धू, डीपिका पादुकोन और मेगना गुलजार ने और दोस्तों इस फिल्म की कहानी को बहुत पसंद किया जा रहा है साथी साथ इस फिल्म में एक्टिंग को भी बहुत पसंद किया जा रहा है इस फिल्म का स्क्रीन प्लै भी बहुत अच्छा है और द दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म को क्रिटिक्स और ओडियंस दोनों के ही बहुत अच्छे रिवीउज मिले हैं और ओडियंस का बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है और दोस्तों इस फिल्म का बजट है मातर 30 करोड उपए ज्या दोस्तों मातर 30 करोड के बजट में ये बहुती शांदार फिल्म बनी है और दोस्तो इसे रिलीस किया गया है इंडिया में लगभग 1700 स्क्रिंज पर और सिज में लगभग 400 साहटी स्क्रिंज पर यानि के वलवाई टोटल 2100 साहटी स्क्रिंज पर और दोस्तो आपको बता दे इसमें बहुत अच्छी ओपनिंग लेते हुए अभी तक बहुती अच्छी कमाई की है और ये आगे भी अच्छी कमाई करने वाली है और दोस्तो अगर बात करें इसके box office collections की तो दोस्तो आपको बता दे इसमें अपने चोथे दिन इंडिया नेट पर कमाए लगभग 2 करोर 35 लाख रुपए इसमें अपने पाच्छी दिन इंडिया नेट पर कमाए लगभग 2 करोर 50 लाख रुपए और ये अपने छटे दिन यानि के आज इंडिया नेट पर कमा सकती है लगभग 2 करोर रुपए जिया दोस्तो अपने छटे दिन यानि के आज इंडियानेट पर लगभग 2 करोड रुपए इसका अब तक का टोटल इंडियानेट कलेक्शन है लगभग 25 करोड सित्यासी लाक रुपए इंडिया ग्रॉस कलेक्शन है लगभग 30 करोड रुपए इसने और सित से शांदार 25 लाक रुपए और अगर बात करें इसके अब तक क्या वर्ल्ड वाइट बॉक्स आफिस कलेक्शन की तो दोस्तो आपको बता दे इसने अब तक वर्ल्ड वाइट से टोटल कमाई की है लगभग 38 करोड 50 लाक रुपए जिया दोस्तो अगर आपने छपाग फिल्म देखी है तो आपको इस फिल्म कैसी लगी आपको इस फिल्म में किस एक्टर का काम ज़्यादा अच्छा लगा दिपी का पादुकोन या विकराद मैसी और आपको इस फिल्म में मेगना गुलजार का डिरेक्शन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं सब्स